Continuing with LOCOMOTION AND MOVEMENT, right? तो बच्चों हमने लास्ट लेक्चर में जो डिस्कस किया था एज यूजुअल उसको थोड़ा सा पहले एक बार रिकैप कर लेते हैं ब्रीफली। हमारा जो सबसे मेन पॉइंट था लास्ट लेक्चर का, जहां पे हमने खत्म की थी बात, वो ये था कि जब आप स्केलेटल मसल को देखते हो, कौन सी थी स्केलेटल मसल, याद कर लेना, स्केलेटल मसल कौन सी वाली थी, जो वॉलंटरी होती है, जो आपके बोन या कार्टिलेज से यानी कि स्केलेटल सिस्टम से अटैच्ड होती है और उसका अपीयरेंस कैसा होता है, स्ट्राइएटेड होता है। इसको हम लोग स्केलेटल मसल बोले थे, ठीक है। अब इसमें स्ट्राइएशंस कहां से आते हैं, ऑल्टरनेट लाइट और डार्क बैंड से आते हैं, ये हमारा डिस्कशन हुआ था। और ऑल्टरनेट लाइट और डार्क बैंड्स के नाम थे, क्या नाम थे याद करो जरा। जो ऑल्टरनेट लाइट और डार्क बैंड्स थे उनका नाम था ए बैंड और I band. I band light था, ए बैंड डार्क था, ठीक है ना। I band कैसा है, लाइट बैंड है, और ए बैंड कैसा है, डार्क बैंड है। लाइट बैंड के बीच में एक डार्क लाइन थी जिसका नाम क्या था, जेड लाइन। मैंने दूसरा नाम भी दिया था आपको, क्राउसिस मेम्ब्रेन। और डार्क बैंड के बीच में एक लाइट जोन था जिसका नाम था एच जोन, इसका भी पूरा नाम दिया था हेंसेन्स जोन। क्या नाम दिया था इसका, हेंसेन्स जोन। और उस हेंसेन जोन के बीच में वापस एक डार्क लाइन थी जिसका नाम था एम लाइन। यहां तक हमने बात की थी, यस। अलग जो दो नाम है वो याद कर लेना, फिर से बता रहा हूं। जेड लाइन का दूसरा नाम था क्राउसिस मेम्ब्रेन, एच, एच जोन का दूसरा नाम था Hensen's zone, right. Now the main part जो मैंने डबल स्टार मार्क करके यहां पे सेंटेंस दिया हुआ है, यहां पे हमने बात खत्म की थी कि कोई भी दो जेड लाइन उठाओ, कोई भी दो जेड लाइन उठाओ, उसके बीच का जो डिस्टेंस है, दो, दो जेड लाइन के बीच का जो डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस को आप क्या बोलोगे, यहां से लेके यहां तक जो डिस्टेंस है इसको आप क्या बोलोगे, इसको आप बोलोगे सार्कोमियर। क्या बोलोगे इसको, सार्कोमियर। क्या होता है सार्कोमियर कोई पूछेगा तो आप बोलोगे it is the unit of muscle contraction. क्या बोलेंगे बच्चों, sarcomere is the unit of muscle contraction, या आप बोल सकते हो functional unit of muscle contraction. More accurately you can say functional unit of muscle contraction is what? It is sarcomere. How do you define a sarcomere? It is the distance between two Z lines. क्या ये बात क्लियर हुई? छोटा सा कोरिलेशन देता हूं, थोड़ा रिवीजन भी हो जाएगा। केमिस्ट्री में आपको वेव्स के बारे में सिखाते वक्त मैंने क्या कहा था, क्रेस्ट और ट्रफ बताई थी, याद है सबको? क्रेस्ट और ट्रफ क्या होती है वेव की क्रेस्ट और ट्रफ, थोड़ा एक रिवीजन भी हो जाएगा। देखो वेव की क्रेस्ट और ट्रफ, ऊपर वाले पॉइंट को अपन क्रेस्ट बोलते थे और नीचे वाले पॉइंट को अपन ट्रफ बोलते थे, याद है सबको ये? तो मैंने वहां पे आपको क्या सिखाया था कि कोई भी दो क्रेस्ट या दो ट्रफ के बीच का जो डिस्टेंस है, कोई भी दो क्रेस्ट या दो ट्रफ के बीच का जो डिस्टेंस है उसको अपन क्या बोलते थे वहां पे बच्चों? इसका और इसका डिस्टेंस अपन क्या बोलते थे? वेवलेंथ, है ना। दो क्रेस्ट या दो ट्रफ के बीच का डिस्टेंस को क्या बोलते थे अपन? वेवलेंथ, है ना। ठीक वैसे ही यहां पर आपको समझना है, इमेजिन करना है कि दो जेड लाइन के बीच के डिस्टेंस को अपन क्या बोल रहे हैं? सार्कोमियर बोल रहे हैं। वेवलेंथ जो है वो वे, मतलब वेव की एक प्रॉपर्टी था, सार्कोमियर जो है वो मसल की एक प्रॉपर्टी है। क्या ये बात समझ में आई सबको? क्या आप कोरिलेट कर पा रहे हैं इस चीज को? यस और नो? आगे बढ़ते हुए, जब रेस्टिंग स्टेट में है मसल, कैसी है? जब रेस्टिंग स्टेट में, तो यार मसल के दो स्टेट होते हैं। एक जब मसल लूज है रेस्टिंग फेज में, ठीक है। अब जैसे तुम्हारी ये है गर्दन की मसल जो है ना, ये ऐसी, ठीक है, या तुम्हारे हाथ की मसल, अगर मैं इसको ऐसे ढीला छोड़ दूं तो ये रेस्टिंग है, ठीक है, ये एक्टिवली काम नहीं कर रही कोई भी मसल, है ना। और जब आप उसको कॉन्ट्रैक्शन करते हो उस मसल का, जैसे अब मैं ये उंगली को बेंड कर रहा हूं तो यहां की जो मसल है उसको मैं क्या कर रहा हूं, कॉन्ट्रैक्ट कर रहा हूं, है ना। तो एक रेस्टिंग स्टेट होता है और एक कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट होता है, समझ रहे हो? तो रेस्टिंग स्टेट में क्या होने वाला है, कैसा दिखने वाला है, ध्यान से समझो जरा, पिक्चराइज करो। In resting state, when the muscle is at resting state, the edges of the thin filaments partially overlap the ends of the thick filaments. ध्यान से देखो, edges of thin filaments, which are the thin ones, actin और मायोसिन? मैंने कैसे सिखाया था याद करने को पिछले लेक्चर में? एक्टिन इज थिन, क्या याद करने बोला था? एक्टिन इज थिन। तो थिन फिलामेंट मतलब कौन सा फिलामेंट बच्चों? एक्टिन फिलामेंट, ठीक है। ये पार्शियली ओवरलैप करते हैं थिक फिलामेंट्स को। ये क्या करते हैं? पार्शियली ओवरलैप करते हैं थिक फिलामेंट्स को। जरा नोट करेंगे ये बात को। देखो ये मेरा थिन फिलामेंट है, ये क्या है जो मैंने ब्लू कलर से मार्क किया, ये क्या है? मेरे थिन फिलामेंट्स है, पतले वाले। ये क्या कर रहे हैं, जो ये रेड कलर से मैं मार्क कर रहा हूं, मोटा वाला जो फिलामेंट है उसको पार्शियली ओवरलैप करे। क्या आप ये देख सकते हैं? ये पतला वाला मोटे वाले के ऊपर ऐसे पार्शियली ओवर रखा हुआ है। ये ब्लू वाला जो है सेगमेंट, ये रेड वाले सेगमेंट के ऊपर पार्शियली ऐसे रखा हुआ है दोनों साइड पे। क्या ये दिख रहा है आपको? आप इमेजिन कर पा रहे हैं? मैं इमेजिन क्या विजुअलाइज कर पा रहे हैं? यस बच्चों, तो इमेजिन करो ये मेरा, ये मेरा थिक फिलामेंट है और ये दोनों ऐसे थिन फिलामेंट हो गए।
ये ऐसे पार्शियली ओवरलैप कर रहे हैं, ऐसे। अब जब मसल कॉन्ट्रैक्ट होगी, जरा दिमाग लगाना, जब मसल कॉन्ट्रैक्ट होगी तो बताओ क्या होने वाला है। तो जब ये फिलामेंट्स जो जेड लाइन से चिपके हुए थे, पतले वाले फिलामेंट किससे चिपके हुए, ये रहे, किससे अटैच्ड है बॉस? जेड लाइन से अटैच्ड है। तो जब ये सार्कोमियर, जब दोनों जेड लाइन के बीच का डिस्टेंस, सार्कोमियर, ये दोनों जेड लाइन नजदीक आएगी, सार्कोमियर की लेंथ कम होगी, तो मुझे बताओ ये ओवरलैप जो है यहां वाला, ध्यान से सुन के बताना, ये जो ओवरलैप है ये ओवरलैप बढ़ेगा कि कम होगा? पहले पार्शियली ओवरलैप कर रहा था, अब ये और ज्यादा ओवरलैप करेगा कि पीछे जाएगा, क्या लगता है? समझो यहां पे सवाल क्या है और उसको कैसे समझना है, जरा बात को समझो। मैंने ये बोला कि जो थिन फिलामेंट है, देखो पहले मैं आपको थिन फिलामेंट दिखाता हूं। ये वाला थिन फिलामेंट है, ठीक है, ये वाला थिन फिलामेंट है, कौन से प्रोटीन से बना हुआ है? एक्टिन प्रोटीन से बना हुआ है। ये थिक फिलामेंट के सिर्फ कोने पे ऐसा हल्का सा ओवरलैप रहता है जब मसल रेस्टिंग फॉर्म में है, मतलब कि मसल आराम से रेस्ट कर रही है, ठीक है। जब मसल ने कॉन्ट्रैक्ट किया, कॉन्ट्रैक्ट किया का मतलब कि ये जो पूरा जेड लाइन है ये आगे आ जाएगा। क्या होगा? ये जेड लाइन जो है ये आगे आ जाएगा। बात को समझो। तो जेड लाइन अपने साथ साथ उसके ऊपर जो अटैच थिन फिलामेंट है उसको भी आगे लेके आएगा। थोड़ी कॉमन सेंस लगाओ, बोलो हाँ या ना। जेड लाइन जब आगे आएगी तो उसके ऊपर जो अटैच थिन फिलामेंट था वो उसको भी आगे लेके आएगा, बरोबर है ना बच्चों? ये वाला जेड लाइन भी जब आगे आएगा तो ये वाला जेड लाइन जब आगे आया, एक सेकेंड, ये ऐसे हुआ, और ये वाला जेड लाइन जब आगे आया तो ये ऐसे हुआ। अब क्या हुआ कि जो सार्कोमियर था, मतलब कि जो दो जेड लाइन के बीच का डिस्टेंस है वो कम हो गया, इसलिए मसल कॉन्ट्रैक्ट हुई, तो ओवरलैपिंग और बढ़ गई। ये जो दोनों थिन फिलामेंट थे वो स्लाइड होके और नजदीक आ गए। Can you all visualize this now? देखो विजुअलाइज करो, देखो नजदीक आया है ना, ये वाला नजदीक आया, ये वाला भी नजदीक आया, ऐसे, राइट। तो इसको बेसिकली बोलते हैं हम लोग ओवरलैपिंग। अब इसको NCERT की भाषा में समझो वो क्या बोल रहा है। देखो वो बोल रहा है the ends of the thin filaments overlap the ends of the thick filaments, बरोबर है, ठीक है। ये जो, ये जो थिन फिलामेंट्स जगह छोड़ रहे हैं बीच में, ये जो खाली जगह छोड़ रहे हैं ना, ये, ये वाली खाली जगह, ये एक्चुअली आपके एच जोन को सिग्निफाई करता है। ये क्या करता है, ये जो खाली जगह ये बीच में छोड़ रहे हैं, ये वाली जगह जो यहां पे डायग्राम में ऐसे दिखाई हुई है, क्योंकि ये लाइट एरिया है पूरा, देखो खाली एरिया है ना, तो ये आपका एच जोन को सिग्निफाई करता है। The central part of the thick filament which is not overlapped by the thin filaments is called H zone. H zone का नाम क्या बताया था मैंने? हेंसन्स जोन। बहुत लोग Hensen H H E N S O N भी बोलते हैं, H E N S E N भी बोलते हैं, हेंसन्स जोन, ठीक है, राइट। तो ये स्लाइडिंग जब होगी, जब कॉन्ट्रैक्शन होगा तब स्लाइडिंग होगी। अभी हम लोग आएँगे उस पर कि कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन्स कैसे दिखते हैं। चलो अब डिटेल में करते हैं हम लोग structure of contractile proteins. Muscle में कौन से दो प्रोटीन्स हैं? मसल में दो प्रोटीन्स कौन से कौन से हैं हमारे पास? एक है एक्टिन और दूसरा है मायोसिन। एक्टिन कैसा है? थिन प्रोटीन है। मायोसिन कैसा है? थिक प्रोटीन है। ओके, अब इनके स्ट्रक्चर को डिटेल में बात करेंगे। तो each actin which is a thin filament is made up of two actin molecules helically wound to each other. Helically समझते हो? ऐसे स्पाइरल फॉर्म में, उसको हेलिक्स बोलते हैं। ये ऑलरेडी आपको बायोमोलिक्यूल्स में बता चुका हूं, प्रोटीन्स में कोई चीज ऐसे घूम के स्पाइरल फॉर्म में जा रही तो उसको अपन क्या वर्ड यूज करते हैं? हेलिकल या हेलिक्स। तो एक एक्टिन का जो पतला सा फिलामेंट है वो एक्चुअली दो एक्टिन की चेन से बना हुआ है और वो दोनों चेन एक दूसरे के ऊपर कैसी है? हेलिकली वाउंड है। क्या ये बात समझ में आ रही है? और उन दो चेन्स को अपन क्या बोलते हैं? उनको अपन बोलते हैं एफ एक्टिन चेन। क्या होता, क्या बोलते हैं उसको? F actin chain. तो दो एफ एक्टिन की चेन है, दोनों एक दूसरे से ऐसे हेलिक्स बना के, पूरी ऐसे हेलिक्स बना के, मतलब कि एक दूसरे के ऊपर ऐसे स्पाइरल में जाके वाइंड करके बनाई हुई है, तो पूरा एक एक्टिन का फिलामेंट तैयार हुआ, बरोबर है। लेकिन अगर मुझे उन हेलि, उस हेलिक्स को स्टेबल करके रखना है, ऐसे एक पूरे इसमें स्टेबल करके रखना है, तो क्या करना पड़ेगा? उन दोनों के स्ट्रक्चर को साथ में बाइंड करना पड़ेगा। लॉजिकल है, बोलो हाँ या ना? अगर मैं ऐसे दो थ्रेड ले लेता हूँ और इन दो थ्रेड को मैं ऐसे टर्न करता हूँ, तो जब छोड़ूँगा तो ये खुल जाएँगे ना, है कि नहीं? तो मुझे क्या करना पड़ेगा? लॉजिकली सोचो, अगर मैं इसको बंद करके और इसके ऊपर एक दूसरा धागा ऐसे बाँध दूँ तो क्या ये ऐसे चिपका हुआ रहेगा? यस और नो? यस। तो दो फिलामेंट मैंने लिए, दोनों फिलामेंट को हेलिक्स के फॉर्म में जोड़ा और उसके ऊपर से एक धागा बांधा। उस धागे का नाम क्या? ट्रोपोमायोसिन। क्या नाम है?
ट्रोपोमायोसिन। तो दो थ्रेड कौन से? एफ एक्टिन नाम के दो थ्रेड, उनको साथ में लिया, हेलिक्स बनाया। उसको पैक करने के लिए क्या किया, एक और धागा, धागा मतलब एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर था प्रोटीन का, उसको ऊपर बांधा, उसका नाम क्या था? ट्रोपोमायोसिन। अब एक बार मैंने पूरा बाँध दिया तो उसको टेप भी लगाना पड़ेगा, नहीं तो वो खुल जाएगा। तो वो जो टेप लगाओगे उसका नाम ट्रोपोनिन। क्या नाम? ट्रोपोनिन। तो एक्टिन के तीन पार्ट समझे, एक्टिन के तीन पार्ट। एक्टिन कैसा? एक्टिन थिन है, ठीक है। एक्टिन के तीन पार्ट है, कौन से तीन पार्ट है? एक्टिन के तीन पार्ट है। एफ एक्टिन कितने? दो, ट्रोपोमायोसिन एंड ट्रोपोनिन। क्या ये बात समझ में आई? बोलो हाँ या ना। एक्टिन का फिलामेंट तीन चीजों से बना, दो एफ एक्टिन, एक ट्रोपोमायोसिन, एक troponin. Clear? Structure again visualise करो जरा, अप्रिशिएट करो स्ट्रक्चर क्या है। तो हमारे पास इस तरह का स्ट्रक्चर है, किसका? एक्टिन का। जरा नोट करो, ये जो ग्रीन कलर के आपको दिख रहे हैं और येलो कलर के आपको दिख रहे हैं बड़े बड़े राउंड्स, ये एक्टिन के ही मोनोमर्स है। मतलब कि ये एक पूरी थ्रेड है ग्रीन वाली, ये दूसरी येलो थ्रेड है, और ये एक दूसरे के ऊपर हेलिकली लगाए हुए है। ये आपको दिख रहा है, एकदम अप्रिशिएट कर पा रहे हो, ठीक है। दूसरा जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर था, ये देखो रेड और ब्लू कलर का, ये क्या है? ट्रोपोमायोसिन। ये उसके ऊपर ऐसे अगेन, मतलब ये दोनों को पकड़ के रखने के लिए ऐसे लगाया हुआ है। और तीसरा जो था वो एक प्रोटीन था जिसका नाम था ट्रोपोनिन। अब ट्रोपोनिन आपके NCERT में देखो ध्यान से बच्चों, अगर आप डायग्राम में NCERT में देखोगे तो आपको ट्रोपोनिन ऐसे तीन, तीन स्फीयर्स का एक कॉम्बिनेशन बना के दिया हुआ है। क्या आप देख सकते हो? आपकी NCERT के पेज नंबर 306 पे देखो, आपको दिखेगा, दिख रहा है। ट्रोपोनिन को ध्यान से देखो क्या दिया हुआ है, तीन ऐसे स्फीयर दिए हुए। अब वो तीन स्फीयर के बारे में उतनी डिटेल नहीं है, बट यहां पर देखो आपको डिटेल में दिखेगा कि ये जो तीन स्फीयर है उसमें से कौन सा है। पहले टी एन वन है, टी एन आई, दूसरा है टी एन सी और तीसरा है टी एन टी। समझ रहे हो बात को? आई, सी और टी, ऐसा तीनों मिला के एक बना ट्रोपोनिन। क्या ये बात समझ में आई? बोलो हाँ या ना। So here you will see the same thing, you can see these three spheres like this. ये थ्री स्फीयर्स में क्या क्या है, जूम करके देखें। Can you see these three spheres now? One you will call as C, one you will call as troponin C, the other you will call as I, and the third one you will call as T. C, I और T, ऐसे ये तीन स्फीयर मिलके एक ट्रोपोनिन का मॉलिक्यूल बना। क्या ये बात भेजे में गई? बोलो हाँ या ना।
पूरा समराइज करते हैं, पूरा समराइज करते हैं। जब दो ऐसी थ्रेड है, एफ एक्टिन की दो थ्रेड है, उसके ऊपर ट्रोपोमायोसिन की एक थ्रेड है, उसके ऊपर ट्रोपोनिन का एक मॉलिक्यूल है जो तीन ऐसे स्फीयर से बना हुआ है। ये पूरे कॉम्बिनेशन को आप एक प्रोटीन का नाम देते हो जिसका नाम है एक्टिन। काफी क्लियर? यस बोलोगे ठीक है। तो ये हुआ एक्टिन के बारे में। जरा अगेन textbook की भाषा में देख लेते हैं। Each F actin is a made is made up of globular, जैसे वो स्फीयर जैसे जो एक्टिन्स है ये, तो ये ईच अगर मैं इस एक एक स्फीयर का नाम लिखने जाऊं तो ये ग्लोब्यूलर एक्टिन है। क्या है ये? ग्लोब्यूलर शेप का एक्टिन का मोनोमर है, ये ग्लोब्यूलर शेप का एक्टिन मॉलिक्यूल का मोनोमर है, ठीक है। दो फिलामेंट्स जो हैं, दो फिलामेंट्स ट्रोपोमायोसिन के, they run close to the F actin throughout its throughout its length, and a third protein that is called troponin, which is a complex protein, is also placed at regular intervals. ठीक है, अब ये इनका रोल क्या है, सवाल ये है कि इनका रोल क्या है। ठीक है, तो एक्टिन तो भाई मेन आप, आपका मसल का मेन फिलामेंट ही एक्टिन है, वो तो ठीक है। ट्रोपोमायोसिन जैसा मैंने बताया कि भाई वो उसको पकड़ के वाइंड करके रखता है। और ट्रोपोनिन का जो रोल है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। ट्रोपोनिन का रोल क्या है, ध्यान से देखना। Troponin masks the binding site for myosin on actin filaments. ध्यान से पढ़ो क्या लिखा है, troponin masks the active binding sites on the actin filaments. Statement को पढ़ो, मतलब समझो। देखो यार, फंडा ये है कि अगर ये मेरा एक्टिन प्रोटीन, ये पतला वाला मेरा एक्टिन प्रोटीन है, ये मोटा वाला मेरा मायोसिन प्रोटीन है। एक्टिन के ऊपर एक ऐसा साइट है, एक ऐसी जगह है जहां पर वो मायोसिन के साथ जाके चिपकेगा, अटैच होगा। Can you imagine that? इस एक्टिन के ऊपर एक ऐसा एक्टिव साइट है, एक ऐसी जगह है जिस जगह पे वो मायोसिन के जा-, साथ जाके क्या करेगा, अटैच हो जाएगा, चिपक जाएगा। क्या ये बात समझ में आई? जैसे याद करना, मैंने आपको एंजाइम्स में सिखाया था कि एंजाइम्स में एक एक्टिव साइट होता है। मैंने ताले और चाबी का एग्जांपल दिया था, अगर याद हो तो। लॉक में जो चाबी लगाने की जगह होती है ना, मैंने वैसा एग्जांपल दिया था, आपको याद होना चाहिए कि एंजाइम में सबस्ट्रेट के बिठाने के लिए एक एक्टिव साइट होता है, याद होगा। ठीक उसी तरह एक्टिन प्रोटीन के ऊपर क्या है बच्चों, एक्टिव साइट है। क्यों है एक्टिव साइट? क्योंकि मायोसिन प्रोटीन उसके ऊपर आके वहां पे चिपकने वाला है, अटैच होने वाला है। ये बात क्लियर है?
लेकिन, लेकिन जब तक मसल एक्टिव स्टेट में नहीं आता, रेस्टिंग स्टेट में है, मसल को काम, जैसे अभी फिलहाल मेरी बाइसेप मसल काम नहीं कर रही है, जब मैं ऐसे कुछ सामान उठाने जाऊँगा तो मेरी बाइसेप मसल एक्टिवेट होगी, बरोबर है ना? तो समझो कि जब तक मसल रेस्टिंग स्टेट में है, कोई काम नहीं कर रही है, तब तक आपको उस एक्टिव साइट की जरूरत है क्या? मुझे बताओ लॉजिकली, हाँ या ना? फिर से समझो बात को। एक्टिन के ऊपर एक एक्टिव साइट है जहाँ पे मस-, जो मायोसिन प्रोटीन है वो आके क्या होने वाला है, स्टिक होने वाला है, बाइंड होने वाला है। जब तक मसल को एक्टिविटी नहीं करनी है, इस साइट को, इस एक्टिव साइट को एक्टिवेट करने की जरूरत है कि नहीं है? क्या लगता है? तो एक्टिव साइट नाम है उसका बॉस, एक्टिविटी होगी तब उसकी जरूरत पड़ेगी, रेस्टिंग के वक्त तो जरूरत नहीं है ना, सही बात है। तो जब रेस्टिंग टाइम पे, रेस्टिंग फेज में वो एक्टिव साइट है, उसको मास्क करके, मास्क करके मतलब कवर करके रखने का काम दिया गया है किसको? ट्रोपोनिन प्रोटीन को। तो ट्रोपोनिन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्या रोल प्ले करता है? वो एक्टिव साइट को मास्किंग करके रखता है। फिर से समझा, क्या कर, क्या करके रखता है बच्चों? एक्टिव साइट को मास्किंग। अगर इसको मैं और सिंपल भाषा में समझाऊं तो तुम लोगों ने सबने सेलो टेप यूज किया है, सेलो टेप या डबल टेप होता है ना, डबल टेप देखा है? अब इमेजिन करो उसके ऊपर जो वो एक एक्स्ट्रा पेपर नहीं लगा होता, या स्टिकर के पीछे जो एक्स्ट्रा पेपर लगा होता है, हाँ, अगर वो पेपर नहीं होगा तो क्या होगा सोचो, स्टिकर यहाँ वहाँ चिपक जाएगा, तुमने बैग में रखा या बुक में रखा और वहीं चिपक गया, है कि नहीं? तो तुमको ऐसा चाहिए क्या? नहीं। तो तुम क्या करते हो, इसीलिए वो गम के ऊपर एक ऐसा पेपर लगा हुआ रहता है, करेक्ट ना? जब मुझे वो स्टिकर चिपकाना है तो मैं क्या करूँगा, वो पेपर निकालूँगा, वो जो गम वाला एरिया है, चिपकने वाला एरिया, उसको खोलूँगा, उसको ओपन करूँगा और फिर उसको सरफेस पे चिपका दूँगा, बरोबर? मैं यही करता हूँ, आप लोग भी यही करते हो, है कि नहीं? सेम इमेजिन करो मसल में अब हो रहा है, एक्टिन का एक थ्रेड है, एक्टिन के थ्रेड पे क्या एक एरिया है जो चिपकने वाला है, किससे? मायोसिन से। अगर ये खुला रहेगा तो ये आपस में ही चिपकने लगेंगे, बरोबर है कि नहीं? दो स्टिकर आपस में चिपक जाएँगे ना अगर तुम उसके ऊपर पेपर नहीं लगाओगे तो। लॉजिकल है, सही बात है। तो इसीलिए जब तक जरूरत नहीं तब तक उसको क्या करने का, कवर करके रखने का। जब जरूरत पड़ेगी तो क्या करेगा, उसको खोल देगा, फिर वो मायोसिन से जाके चिपक जाएगा। क्या ये आप इमेजिन कर पाए मैंने जो बोला? उसको सेलो टेप से या स्टिकर से आपने रिलेट किया, बोलो हाँ या ना? आसानी से समझ पाए? यस।
तो ये हुआ एक्टिन का रोल, ये हुआ एक्टिन का रोल। तो अब आपको ये समझ में आया कि अच्छा, जहां जहां पे ये ट्रोपोनिन रखा है ना, ये, ये एक्चुअली कौन सा एरिया है? ये एक्टिव साइट है, एक्टिव बाइंडिंग एरिया है ये, और इसीलिए इसके ऊपर क्या रखा है? ट्रोपोनिन। जैसे ये ट्रोपोनिन हटेगा, नीचे क्या है? स्टिकी एरिया है, बाइंडिंग एरिया है, जो जाके मायोसिन से चिपक जाएगा। क्लियर? बढ़िया। अब समझते हैं मायोसिन कैसा दिखता है। एक्टिन समझ में आ गया, समझते हैं मायोसिन कैसा दिखता है। तो मायोसिन तो थिक फिलामेंट है, मालूम है। मायोसिन भी एक प्रोटीन है, ये भी मालूम है। मायोसिन किससे बना हुआ है? वो बना हुआ है बहुत सारे यूनिट से। Each unit is called a meromyosin. Each unit is called meromyosin. फिर से देखो, फिर से देखो, एक्टिन एफ एक्टिन से बना हुआ था, यस और no? Actin protein F actin नाम के छोटे सेगमेंट से बना हुआ था, अग्रीड? मायोसिन मेरोमायोसिन नाम के छोटे सेगमेंट से बना हुआ है। किससे? मेरोमायोसिन नाम के सेगमेंट से बना हुआ है। क्लियर? यस और नो? अब each meromyosin, each meromyosin again has two parts. बहुत सिंपल दो पार्ट्स हैं। कौन से दो पार्ट्स हैं? एक ग्लोबुलर हेड है और एक छोटा सा टेल है। एक ग्लोबुलर हेड है और एक छोटा सा टेल है, हेड एंड टेल। तो each meromyosin is made up of two parts, head and tail. Correct? Head and tail बोलोगे ओके। हेड को आप बोलोगे हैवी मेरोमायोसिन। क्या बोलोगे? हेड को क्या बोलोगे? हैवी मेरोमायोसिन, एच एम एम। क्या बोलोगे बच्चों? और जो टेल है, जो पूंछ है उसकी, जो छोटी वाली, उसको क्या बोलेंगे? लाइट मेरोमायोसिन। तो हेड को बोलेंगे हैवी मेरोमायोसिन एच एम एम और टेल को बोलेंगे लाइट मेरोमायोसिन एल एम एम। आप बोलोगे ठीक है। जो हैवी वाला पार्ट है वो ऐसे ऐसे प्रोजेक्ट करता है बाहर। देखो ये सांप जैसा दिख रहा है, सांप जैसा, कोब-, कोबरा के जैसा दिख रहा है, ऐसा सर उठाए, <laughs> ठीक है। तो एकदम मतलब ये तो इतना इजी है यार, इसको देख के आप बोल सकते हो अच्छा सर ये जो है ना ये हेड है, ये जो ये हेड है, और ये छोटू सा इसका जरा यहाँ पर एक बोलते हैं ना एक नेक जैसा है, गर्दन जैसा लग रहा है, और ये पीछे का पूरा पार्ट जो है ये इसकी टेल है, पीछे का जो पार्ट है वो पूरा क्या है उसका टेल है ना। तो हेड और टेल, हेड को हमने बोला हैवी, टेल को हमने बोला लाइट। आप बोलोगे ठीक है। अच्छा हेड प्लस जो शॉर्ट एक उसमें से एक छोटा सा शॉर्ट आर्म भी आता है, ठीक है। हेड प्लस शॉर्ट आर्म मतलब कि ये लिटरली ये जो ग्लोबुलर पार्ट है ये हेड है, और ये पूरा एरिया ये जो इसको आप लोग शॉर्ट आर्म बोलते, क्रॉस आर्म या शॉर्ट आर्म बोलते हो, और फिर यहाँ से पूरी की पूरी जो है ये टेल है, ठीक है ना। तो ये वाले पार्ट को हैवी बोल दिया, ये वाले पार्ट को लाइट बोल दिया, ओके। अब जो हैवी कंपोनेंट है और जो लाइट कंपोनेंट है उनका रोल क्या है जरा ये समझो, जरा ये समझो। The globular head is active ATPase enzyme and it has two binding sites, one for actin, one for ATP molecule. देखो, the head, the head is an active ATPase enzyme and it has two binding sites. One binding site is for ATP, the other site is for actin. The other site is for actin. समझो बात को। अब क्या है फंडा, ये जो पूरा का पूरा हेड है ना, ये किससे बना हुआ है बच्चों? ये बना हुआ है एटीपीएज एंजाइम से। किससे बना हुआ है? रिपीट, एटीपीएज एंजाइम से। और इस हेड पे जो, अच्छा ये एंजाइम है, एंजाइम के पास क्या होता है याद करो, एंजाइम के पास एक्टिव साइट होते हैं, पढ़ाया था मैंने, याद है? ये डायग्राम याद है सबको? ये एंजाइम है, ये उसके अंदर जाके सबस्ट्रेट ऐसा बैठ जाता है, एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, याद है ना, सिखाया था ये। तो एंजाइम के पास एक्टिव साइट होता है। आप बोले अरे हाँ सही है, तो ये हेड खुद एक एंजाइम है, मैं ऐसा बोल रहा हूँ, तो क्या इसके पास एक्टिव साइट होगा? हाँ, इसके पास दो एक्टिव साइट है, मतलब इस ताले के अंदर दो चाबी लगेगी। कौन सी? एक एटीपी नाम की चाबी लगेगी। कौन सी? एटीपी। एटीपी आप सब लोग को मालूम है, एटीपी क्या है? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। समझ में आ रही बात सबको अच्छे से?
बढ़िया। तो इस एंजाइम पे दो एक्टिव साइट है, एक पे लगेगा एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट और दूसरे पे कौन आके चिपकेगा? इसका भाई कौन? एक्टिन। क्यों? याद करो अभी किया, एक्टिन के ऊपर भी एक बाइंडिंग साइट है जो मायोसिन से चिपकेगी, तो कॉमन सेंस है कि मायोसिन के पास भी एक साइट होनी चाहिए, दोनों आपस में चिपकने चाहिए। बोलो हाँ या ना? जो एक्टिन वाली साइट थी उसको बंद करके रखा था किसने? ट्रोपोनिन प्रोटीन ने, है ना? और मायोसिन के हेड पे भी एक साइट अलग से रखी है, तो जब एक्टिन का फिलामेंट आएगा तो वो आके इसके ऊपर चिपक जाएगा। क्या ये बात समझ में आई? बोलो हाँ या ना। कब चिपकेगा? जब ट्रोपोनिन प्रोटीन जो इसको मास्क करके बैठा था ना, ये वाला प्रोटीन, जब ये प्रोटीन हट जाएगा तब वो आके यहाँ पर इसके हेड पे चिपक पाएगा। क्लियर? बोलो हाँ या ना। इमेजिन कर पा रहे हो, विजुअलाइज कर पा रहे हो इस चीज को? तो और अच्छे से विजुअलाइज करो एकदम मस्त डायग्राम के साथ, एक फोटोग्राफ के साथ। मायोसिन का फिलामेंट है, दिख रहा है बच्चों, ये उसका क्या है? हेड। ये उसका क्या है? नेक। ये उसकी क्या है? टेल, मैंने बताया, राइट। अ, एक फिलामेंट में, अब ये इंफॉर्मेशन NCERT में नहीं लिखी हुई है बट ये एक्स्ट्रा है। क्या 200 से 300 मायोसिन मॉलिक्यूल होते हैं एक फिलामेंट में, एक पूरे थिक फिलामेंट में 200 से 300 मायोसिन मॉलिक्यूल आपको मिलेंगे, ठीक है। हम्म, ट्रायड सिस्टम की जरूरत नहीं है फिलहाल के लिए इतना। एक सेकेंड, नहीं, इस पे इन्होंने हेड यहाँ पर इसमें नहीं बनाया हुआ है, ठीक है। हेड अपन ने देख लिया NCERT में। हेड के ऊपर एक्टिव साइट कौन से कौन से, फिर से देख लेना। एक एक्टिन का साइट है और एक एटीपी का साइट है। ये वाला एक्टिन वाला साइट है और ये वाला एटीपी वाला साइट है, सही है बच्चों। अब मुझे ये बताना, एटीपी जो है क्या ये आपकी एनर्जी मॉलिक्यूल है? एटीपी आपके सेल का क्या है बच्चों? इसको आप लोग energy currency of the cell बोलते हो। यस और no? Everybody agrees with me, yes और नो? तो अगर एटीपी के बाइंडिंग साइट यहाँ पर प्रेजेंट है, इससे क्या पता चलता है आपको, ये बताओ। अगर एटीपी की बाइंडिंग साइट प्रेजेंट है तो व्हाट डज दिस प्रूव, इससे क्या साबित होता है? थोड़ा लॉजिक लगा के बताना, इससे क्या प्रूव होता है, क्या साबित होता है, क्या समझ में आता है? तो आप बोलोगे सर इससे यह समझ में आता है कि मसल एक्टिविटी के लिए हमको एटीपी की रिक्वायरमेंट है। क्या ये बात समझ में आई?
है ना? तो इससे यह पता चलता है तुरंत कि मसल की एक्टिविटी के लिए, खास करके स्केलेटल मसल की एक्टिविटी के लिए हमें एटीपी की अच्छी खासी रिक्वायरमेंट होती है, हमें एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। यह साबित हो गया इससे। आप बोलोगे हाँ सही बात है, है ना, इट रिक्वायर्स एनर्जी, सही बात है बच्चों। हम्म, तो थिन फिलामेंट समझ में आया, थिक फिलामेंट समझ में आया। फिर से देख लो, थिन फिलामेंट में क्या था, एक्टिन में एफ एक्टिन था, ट्रोपोमायोसिन था, ट्रोपोनिन था। ट्रोपोनिन का काम था एक्टिव साइट को मास्क करना, बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट काम था इसका, एक्टिव साइट को मास्क करना, बाइंडिंग साइट को। फिर मायोसिन में क्या था, बहुत सारे मेरोमायोसिन थे, हर मेरोमायोसिन में एक हेड होता है और एक टेल होती है। हेड के अंदर भी दो एक्टिव साइट होते हैं, एक एटीपी के लिए और एक एक्टिन के लिए। क्लियर बात? बढ़िया। तो यहां पर हमको स्ट्रक्चर अच्छे से समझ में आ गया। अब आते हैं मैकेनिज्म पे। स्ट्रक्चर तो पता चल गया, अब ये दोनों प्रोटीन मिलके मसल की एक्टिविटी, मसल को कॉन्ट्रैक्शन में कैसे हेल्प करते हैं, जरा ये समझने की बात है और बहुत प्यारी बात है, ध्यान से समझना। मैकेनिज्म को समझते हैं कि भाई मसल जो है वो कॉन्ट्रैक्ट हो रही है तो कैसे हो रही है, हाउ, आखिर ये हो कैसे रहा है मसल का कॉन्ट्रैक्शन। तो मैंने ये जो आपके लिए पूरा यहां से कट पेस्ट करके NCERT के ही चीजें वापस लगा दी है, थोड़ा सा समझने में आसानी होगी। मुझे बताओ बच्चों, ये वाला जो है ये एक्टिन का बाइंडिंग साइट था, करेक्ट है? ये क्या था? एक्टिन का बाइंडिंग, एक्टिन की बाइंडिंग के लिए साइट था। और एक्टिन मॉलिक्यूल के ऊपर जहां जहां पे ये ट्रोपोनिन लगा हुआ है, ये किसके लिए बाइंडिंग साइट था? ये मायोसिन के लिए बाइंडिंग साइट था, जिसके ऊपर फिलहाल ट्रोपोनिन चिपका हुआ है। क्या ये बात सही है, है ना? तो इमेजिन करो बच्चों कि अगर ये ट्रोपोनिन निकल जाता है, ये क्या हो जाता है, ये ट्रोपोनिन जो है ये थोड़ी देर के लिए क्या हो जाता है, डीएक्टिवेट हो जाता है। तो क्या मैं बोल सकता हूं कि ये तुम्हारा जो मायोसिन है ये यहां जाके, ये जो हेड है ये यहां जाके चिपक जाएगा? बोलो हाँ या ना। ये वाला जो हेड है ये यहां जाके चिपक सकता है, स्टिक हो सकता है, बोलो हाँ या ना? यस, क्योंकि ये वाला बाइंडिंग साइट है और ये वाला जो मास्किंग, जो मतलब उसके ऊपर कवर लगा हुआ था टेप जो स्टिकी चीज के ऊपर, वो हट गया, तो क्या ये दोनों आपस में अब एक दूसरे से अटैच हो पाएंगे? अग्रीड?
अब अटैच होने के बाद, ध्यान से सुनना, अटैच होने के बाद अगर ये मायोसिन थोड़ा इस तरफ आएगा, अगर समझो ये दोनों को मैंने साथ में अटैच कर दिया, ये दोनों को क्या कर दिया मैंने साथ में पूरा का पूरा अटैच कर दिया, अगर ये इस तरफ स्लाइड होगा तो वो साथ में किसको, एक्टिन को भी इस तरफ स्लाइड होके खींच के लेके आएगा, है ना। ये ऐसा हो गया, ये तुम्हारा एक्टिन है, ये मेरा मायोसिन है। मायोसिन ने अपना सर उठाया, एक्टिन के ऊपर चिपकाया, ऐसे घूमेगा तो वो उसको भी स्लाइड करके आगे लेके आएगा। यस और नो? यहां पर बाइंडिंग साइट था, यहां पर बाइंडिंग साइट था, इसके ऊपर ट्रोपोनिन लगा हुआ था, ट्रोपोनिन हटाओ, बाइंडिंग साइट को एक्टिवेट करो, क्या होगा, चिपकेगा, आगे खींच के लेके आएगा। क्या ये बात आप इमेजिन कर पा रहे हैं? क्या ये स्लाइडिंग मोशन दिखेगा आपको? चिपका और आगे खींच के लेके आया तो ये स्लाइडिंग मोशन दिखेगा, बोलो हाँ या ना। और यही है मैकेनिज्म ऑफ मसल कॉन्ट्रैक्शन, जिसमें हम लोग एक थियरी पढ़ते हैं जिसका नाम है स्लाइडिंग फिलामेंट थियरी। क्या पढ़ते हैं? रिपीट करो, क्या है? Sliding filament theory. क्या मैंने स्लाइडिंग ये वर्ड बहुत बार यूज किया अभी समझाते वक्त? देखो क्या स्लाइड हो रहा है, फिलामेंट्स कौन से वाले, थिन वाले, किसके ऊपर, थिक वाले के ऊपर। क्या आप देख पा रहे हैं? आप बोलेंगे हाँ सही बात है सर, ये वाला फिलामेंट इसके ऊपर ऐसे स्लाइड हो जाएगा, ये वाला फिलामेंट इसके ऊपर ऐसे स्लाइड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसका हेड का जो एक्टिव साइट था वो जाके चिपक के उसको आगे खींचेगा। क्या ये दिमाग में जा रहा है? बोलो हाँ या ना। Can you imagine this? बढ़िया। फिलहाल ये थोड़ा दूर दूर है, बाद में वो आगे स्लाइड होके आ जाएगा। बोलोगे ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं स्लाइडिंग फिलामेंट थियरी। क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, जरा समझते हैं। देखो स्लाइडिंग फिलामेंट थियरी ये बोलता है कॉन्ट्रैक्शन ऑफ मसल फाइबर तब होगा जब sliding of thin filaments over thick filaments होगा। बोलोगे ठीक है। अब इसका डिटेल्ड मैकेनिज्म देखते हैं। तो भाई पहले, सबसे पहले क्या होगा, एक सिग्नल भेजा जाएगा सेंट्रल नर्वस सिस्टम से। कहां से? सेंट्रल नर्वस सिस्टम से। Suppose my brain gives a command to my hand, hand muscle basically, my brain gives a command to the muscles in my hand saying lift your hand. हाथ उठाया तो मेरे जो यहाँ के मसल्स हैं, यहाँ के मसल्स हैं, ये क्या कर रहे हैं, ये एक्टिवेट होके हाथ को उठाने की तैयारी कर रहे हैं। ये सिग्नल किसने दिया? मेरे ब्रेन ने दिया, यानी कि मेरे सेंट्रल नर्वस सिस्टम ने दिया। सेंट्रल नर्वस सिस्टम में मेनली दो चीजें आती है, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड। पता होना चाहिए आपको क्या आती है दो चीजें, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड आता है, ठीक है। अब ये जो सिग्नल दिया आपके ब्रेन ने वो किसके थ्रू ट्रैवल हुआ? वो एक न्यूरॉन के थ्रू, न्यूरॉन मतलब नर्व सेल, वो नर्व सेल के थ्रू ट्रैवल हुआ। स्पेसिफिकली कौन से नर्व सेल? मोटर न्यूरॉन, यानी मोटर नर्व सेल के थ्रू ट्रैवल हुआ। अगेन जो इनकमिंग है, जो इनकमिंग सिग्नल लेके आता है उसको हम लोग बोलते हैं सेंसरी न्यूरॉन, और जो आउटगोइंग यानी सिग्नल ब्रेन से बाहर लेके जाता है उसको हम बोलते हैं मोटर न्यूरॉन। ये छोटी सी एक बात है, वो नोट कर लेना, ठीक है। मोटर न्यूरॉन वर्ड का मतलब क्या? जो ब्रेन से बाहर सिग्नल लेके जा रहा है, ठीक है। और सेंसरी का मतलब क्या? जो ब्रेन के अंदर बाहर से अंदर लेके आ रहा है उसको बोलते हैं सेंसरी। तो मोटर न्यूरॉन ये जो है ये क्या करेगा? ये जाके सिग्नल देगा। किसको सिग्नल देगा? ये मसल की जो सेल है उसकी मेम्ब्रेन को ये सिग्नल देगा। किसको सिग्नल देगा बच्चों? फिर से रिपीट करो, किसको सिग्नल देगा? ये मसल सेल की मेम्ब्रेन को सिग्नल देगा। Again try and understand, the signal originates from your central nervous system, travels through motor neuron, reaches membrane of the muscle cell. So far everybody with me? बोलो yes or no. तो ये मोटर न्यूरॉन मैसेज लेके आया कहां पर? मसल की मेम्ब्रेन, जिसका नाम क्या था? क्या नाम था? सार्कोलेमा। मसल, इसलिए बोला था बहुत इंपॉर्टेंट है, याद करो जरा, पिछले लेक्चर में समझाते वक्त बोला था कि भाई सार्कोलेमा को ध्यान में रख लेना, क्योंकि सार्कोलेमा जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कहां गया सार्कोलेमा? बोला था ना, देखो ये वाला plasma membrane of muscle fibre बोला था ना। तो ये सार्कोलेमा तक कौन पहुंच रहा है? आपका मोटर न्यूरॉन पहुंच रहा है। उसने क्या किया? उसने सिग्नल लाया आपके ब्रेन से, सेंट्रल नर्वस सिस्टम से, और मसल को वो सिग्नल दे दिया। क्या सिग्नल था? कि भाई कॉन्ट्रैक्ट हो जाओ, कॉन्ट्रैक्ट हो जाओ, ये सिग्नल दिया उसने। बोलोगे ठीक है। ये जो जंक्शन बना, जंक्शन मतलब ये जो कॉन्टैक्ट एस्टेब्लिश हुआ किसके बीच में? मोटर न्यूरॉन और सार्कोलेमा के बीच में जो कॉन्टैक्ट एस्टेब्लिश हुआ, जो जंक्शन एस्टेब्लिश हुआ, उसको हम बोलते हैं न्यूरोमस्क्यूलर जंक्शन। क्या बोलते हैं बच्चों?
स्टेटमेंट को फिर से ध्यान से पढ़ो, मैं स्टेटमेंट पढ़ रहा हूं आपके लिए, ध्यान से सुनो। The junction between a motor neuron and the sarcolemma of muscle fiber is called the neuromuscular junction. नाम से ही पता चल रहा है भाई, न्यूरॉन और मसल के बीच का जंक्शन है, तो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन, बरोबर? बोलो हाँ या ना। जैसे अपन बॉम्बे में यहाँ पे सेंट्रल लाइन और वेस्टर्न लाइन में जाते हैं, तो दादर जैसे एक स्टेशन है जहां पे सेंट्रल और वेस्टर्न दोनों की ट्रेन आती है ना, उसको क्या बोलते हो तुम? जंक्शन बोलते हो ना, क्योंकि दो अलग-अलग लाइन वहां पे आके मिलती है। तो यहाँ पे तुम्हारे दो सिस्टम मिल रहे हैं, मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं? एक तुम्हारा नर्वस सिस्टम और एक तुम्हारा मस्कुलर सिस्टम, इस पॉइंट पे आके मिल रहे हैं ना, तो इसलिए इसको क्या बोलोगे? न्यूरोमस्कुलर जंक्शन, नर्व और मसल का जंक्शन। बोलो हाँ या ना? एवरीबॉडी देखो कितना इजी हो जाता है। अगर आप वर्ड बाय वर्ड लॉजिकली सीखोगे तो इजी होगा, नहीं तो फिर वही है जो बाकी टीचर बहुत सारे आपको बोलते ही हैं, रट्टा मारो, biology क्या है, रट्टा मारो। रट्टा मत मारो भाई, समझो। It's also called motor end plate. Motor neuron यहां आके खत्म हो रहा है, मोटर न्यूरॉन यहां पे आके खत्म हो जाता है, यहां से मसल चालू हो जाती है, तो क्या बोलते हैं इसको? और दूसरा नाम मोटर एंड प्लेट। अब ये जो सिग्नल, जो इंपल्स, जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल ब्रेन ने भेजा था, वो यहां पर पहुंचने के बाद एक केमिकल रिलीज करता है। क्या रिलीज करता है बच्चों? एक केमिकल रिलीज करता है। उस केमिकल को हम बोलते हैं न्यूरोट्रांसमीटर। क्या बोलते हैं उसको? न्यूरोट्रांसमीटर। ट्रांसमीटर का मतलब तो आप समझते ही हो, जो, जो सिग्नल्स आते हैं, वेव्स आते हैं ना, जिसमें ट्रांसमीटर होता है, है ना। तो यहां पर भी ये एक मैसेज लेके जा रहा है, ऐसा बोल सकते हैं। किसका मैसेज? ब्रेन का। किसके पास? मसल के पास। ब्रेन ने मसल को मैसेज दिया कि भाई कॉन्ट्रैक्ट होना है। ब्रेन ने मसल को बोला ऐसे ऐसे होना है तुमको, तुम जिम में गए हो, तुमको ऐसे ऐसे होना है, राइट। तो वो ब्रेन ने मैसेज पहुंचाया, और कैसे मैसेज पहुंचाया? एक केमिकल के थ्रू मैसेज पहुंचाया। उस केमिकल का नाम क्या है? न्यूरोट्रांसमीटर। अब न्यूरोट्रांसमीटर एक कैटेगरी है केमिकल्स की, ठीक है, उसमें बहुत सारे अलग-अलग टाइप के होते हैं। आपकी मसल की एक्टिविटी के लिए स्पेसिफिकली कौन सा न्यूरोट्रांसमीटर है बच्चों? तो है acetylcholine. Very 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 important name. नाम रिपीट करेंगे सब लोग। मसल एक्टिविटी के लिए कौन सा न्यूरोट्रांसमीटर यूज होगा? एसिटाइल कोलिन। फिर से बोलो, एसिटाइल कोलिन। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट, एसिटाइल कोलिन।
ठीक है, अब फिर से समझो, मैं शुरू से वापस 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 बोलूँगा ताकि आपके दिमाग में बैठ जाए। शुरू कहाँ से हुआ? ब्रेन से। सिग्नल कहाँ से शुरू हुआ? ब्रेन से। किसके थ्रू आया? हाँ, सेंट्रल नर्वस सिस्टम। अभी सेंट्रल नर्वस सिस्टम में ब्रेन है ना, समझ लो, सीएनएस से चालू हुआ, सीएनएस सेंट्रल नर्वस सिस्टम से चालू हुआ। किसके थ्रू आया? मोटर न्यूरॉन, मोटर न्यूरॉन के थ्रू आया। कहाँ तक पहुँचा? सार्कोलेमा ऑफ मसल तक पहुँचा। इस जंक्शन को क्या नाम दिया हमने? न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। इस जंक्शन पे आने के बाद इसने क्या किया? केमिकल रिलीज किया। कौन सा वाला? न्यूरोट्रांसमीटर। किस नाम से? एसिटाइल कोलिन। क्लियर यहां तक? एकदम बढ़िया। अब जब तक ये एसिटाइल कोलिन इसने नहीं रिलीज किया था, इस न्यूरल नर्व न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पे जब तक एसिटाइल कोलिन रिलीज नहीं हुआ था, तब तक मसल कैसे फेज में थी? तब तक मसल रेस्टिंग फेज में थी। कैसे, कैसे फेज में थी? तब तक मसल रेस्ट पे थी ना, काम नहीं कर रही थी। जैसे ही एसिटाइल कोलिन आया, तुरंत मसल ने बोला बॉस अभी रेस्टिंग खत्म, अभी काम चालू। मतलब कि अब वो एक्टिव स्टेट में आ गई। किसमें आ गई? Active state. अभी तुम लोग pcb के अगर स्टूडेंट, pcb के अगर क्या pcb के ही स्टूडेंट हो तो तुमको केमिस्ट्री के हिसाब से भी समझा सकता हूं मस्त में। तुमको मैंने केमिस्ट्री में सिखाया ग्राउंड स्टेट, एक्साइटेड स्टेट, बोलो हाँ या ना। जब इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी नहीं थी वो ग्राउंड स्टेट में था, जब एनर्जी मिली तो कूदी मार के कहां गया? एक्साइटेड स्टेट में गया। क्या ये बात मैंने सिखाई है, है कि नहीं? तो ठीक उसी तरह कोरिलेट करो ना, आपको दिमाग खुल जाएगा, बोलोगे एकदम सही है। हाँ, जैसे electron ground state excited state में होता है, वैसे मसल कैसे होती है? रेस्टिंग स्टेट और एक्टिव स्टेट में होती है। बोलो हाँ या ना? क्लियर? रेस्टिंग स्टेट में कब तक है? जब तक उसको कोई मैसेज नहीं मिला है। जैसे ही उसको मैसेज मिला तो उसको, जैसे मैसेज किसके फॉर्म में? एसिटाइल कोलिन के फॉर्म में मिला, तो अब वो किसमें चली गई? मसल एक्टिव स्टेट में चली गई। क्रिस्टल क्लियर एकदम, बोलो हाँ यार, बढ़िया। So far everybody with me? अच्छा, मसल जो है जब वो रेस्टिंग स्टेट में थी तो उसका जो पोटेंशियल था, मसल जब रेस्टिंग स्टेट में थी तो मसल का जो पोटेंशियल था उसको हम लोग बोलते थे रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल। क्या बोलते थे बच्चों? क्या बोलते थे? Resting membrane potential. अब जब ये एक्टिव स्टेट में चली जाएगी, जब जब मसल कहां से चली जाएगी? रेस्टिंग से एक्टिव स्टेट में चली जाएगी, तो अब जो उसका पोटेंशियल है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? एक्शन पोटेंशियल। क्या बोलते हैं उसको?
Action potential. अब पोटेंशियल का मीनिंग यहाँ पे क्या है, बहुत बच्चे इसमें गड़बड़ कर देते हैं। पोटेंशियल यहाँ पे मतलब एबिलिटी क्या, जैसे तुम्हारा पोटेंशियल है NEET क्रैक करने का, वैसा वाला एबिलिटी का बात नहीं है यहाँ पे। ये पोटेंशियल है तुम्हारा फिजिक्स वाला, जो पोटेंशियल डिफरेंस लिखते हो ना फिजिक्स में, करंट में, वोल्टेज, यस, ये वो वाला पोटेंशियल है। तो जरा थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाओ जरा यहाँ पे, मुझे बताओ क्या मैंने शुरू में इलेक्ट्रिकल सिग्नल की बात की? अग्रीड। जिस सिग्नल की मैंने बात की क्या वो इलेक्ट्रिकल इंपल्स या इलेक्ट्रिकल सिग्नल की मैंने बात की थी? यस और नो? हाँ। और फिजिक्स का सबसे बेसिक प्रिंसिपल आप क्या सीखते हो इलेक्ट्रिसिटी में, कि जब तक पोटेंशियल डिफरेंस नहीं होगा इलेक्ट्रिसिटी नहीं ट्रांसमिट होगी, करेक्ट? ये बात गलत बोल रहा हूं कि सही बोल रहा हूं? क्या ये बात से आप अग्री करते हो सब लोग? फिजिक्स तो आपको यही सिखाता है ना कि दो पॉइंट्स के बीच में जब तक पोटेंशियल डिफरेंस नहीं होगा तब तक इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं होगी। लॉजिकल? तो यहाँ पर मुझे इलेक्ट्रिकल इंपल्स भेजना है तो कॉमन सेंस है कि कुछ ना कुछ पोटेंशियल तो जनरेट हो रहा होगा। यस और नो? आपको लॉजिकली सीक्वेंस समझ में आ रहा है चीजों का? तो जब तक मसल रेस्ट कर रही थी तो उसका जो पोटेंशियल था उसको हमने क्या बोला था? उसको हमने रेस्टिंग पोटेंशियल बोला था बच्चों। और जब मसल एक्टिविटी में आ गई तो अभी भी उसके पास पोटेंशियल है, लेकिन अब उसके पोटेंशियल का नाम क्या है? Action potential. क्या ये बात क्लियर हुई? बोलो हाँ या ना। ठीक है, तो अब textbook की भाषा में क्या बोलता है इसको? ये एसिटाइल कोलिन जैसे ही आया तो उसने मसल की मेम्ब्रेन में एक्शन पोटेंशियल को जनरेट कर दिया, मतलब कि उसकी रेस्टिंग पोटेंशियल को एक्शन पोटेंशियल में कन्वर्ट कर दिया। क्या ये बात समझी? आप बोलोगे सही है, एकदम बढ़िया, मस्त। जैसे ही ये एक्शन पोटेंशियल जनरेट हुई, अब ये एक इंपल्स जो था, जो इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिकल ये आया था इंपल्स, एक्शन पोटेंशियल जनरेट होते ही ये इंपल्स अब पूरी की पूरी मसल फाइबर में सब जगह फैल जाएगा। अब जैसे ये मेरी बाइसेप मसल है तो क्या ये एक फाइबर से बनी हुई है? नहीं ना, बहुत सारे फाइबर्स है ना इस मसल में, राइट? पूरी की पूरी मोटी मसल का बंडल है ये तो। तो क्या होगा, पूरा का पूरा सब जगह ये स्प्रेड होना चालू होगा। फिर से समझो, जो एक्शन पोटेंशियल बना था, जनरेट हुआ था, वो क्या होगा, वो पूरे मसल में स्प्रेड होगा। कैसे स्प्रेड होगा? कैसे स्प्रेड होगा? जो आपका सार्कोलेमा अलोंग द मेम्ब्रेन वो स्प्रेड होगा, ठीक है ना। जैसे ही ये पूरा इंपल्स स्प्रेड हो गया तो तुरंत कैल्शियम आयन्स का रिलीज चालू हो जाएगा सार्कोप्लाज्म में। क्या हो जाएगा?
किसका रिलीज चालू हो जाएगा? फिर से नोट करो, किसका रिलीज चालू होगा? कैल्शियम आयन्स का रिलीज चालू हो जाएगा। अब जरा याद करना, पिछले सेशन में मैंने कैल्शियम आयन्स के बारे में एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताई थी, हाँ या ना? तो पिछले लेक्चर में मैंने यहाँ पे एमसीक्यू पॉइंट पेज नंबर 304 पे मार्क करवाया था और बोला था कि देखो आगे आएगा बहुत इंपॉर्टेंट इसका रोल। हाँ, कैल्शियम जब भी आपके पास मसल सेल की हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है, तो जो मसल सेल की हम बात कर रहे हैं ना, उसके अंदर उसके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, जिसको हम लोग सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोलते हैं, उसके अंदर ढेर सारा कैल्शियम आयन्स का एक पूरा स्टोर हाउस है। और ये कैल्शियम आयन्स रिलीज हो जाते हैं कब? जब एक्शन पोटेंशियल जनरेट होता है। तो जैसे ही एक्शन पोटेंशियल जनरेट हुआ, सारे के सारे कैल्शियम आयन्स फट करके ऐसे रिलीज हो गए सेल के अंदर, साइटोप्लाज्म के अंदर। समझ में आई बात? अच्छा, जैसे ही कैल्शियम आयन्स रिलीज हुए, फिर से देखो, जैसे ही कैल्शियम आयन्स रिलीज हुए, increase of calcium levels leads to binding of calcium with troponin. कौन था ट्रोपोनिन? जो मास्किंग कर रहा था, याद करो ट्रोपोनिन कौन था? जो तुम्हारे सेलोटेप के ऊपर का कागज, तुम्हारे स्टिकर के ऊपर का कागज, यानी कि ट्रोपोनिन जो मास्किंग कर रहा था बाइंडिंग साइट की, कैल्शियम जाके उसके साथ चिपक जाता है, समझा? तो इससे क्या होता है बताओ मुझे, जरा दिमाग लगा के बताओ। जैसे वो ट्रोपोनिन का, ट्रोपोनिन के साथ बाइंड हो जाएगा, सो वो क्या करेगा? Removing of the masking of active sites कर देगा। समझ गए बात? कैल्शियम आया और कैल्शियम ने क्या किया, कैल्शियम ने इसके साथ बाइंडिंग कर ली, तो ये जो मास्किंग थी, ये जो ऊपर का जो पेपर था वो निकल गया। तो अब क्या होगा, अब स्टिकी जो बाइंडिंग साइट था, जो चिपकने वाला एरिया था, वो एक्सपोज हुआ, बोलो हाँ या ना? खुल गया, एक्सपोज हो गया, यस। तो अब इस मायोसिन को, अब इस मायोसिन को यहां पे जाके चिपकने का मौका मिल गया, बोलो हाँ या ना? एवरीबॉडी, इसने मास्किंग निकाल दी, ठीक है। अब मास्किंग निकालने के बाद बस लास्ट का दो स्टेप बचा हुआ है। एक कि जो मायोसिन का हेड था, मोटा वाला, मायोसिन का मोटा वाला जो हेड था, उसके पास एटीपी आ जाता है। क्या आ जाता है?
ATP, utilizing the energy from ATP, जो तो मायोसिन का हेड था ना, वो बाइंड कर लेता है एक्टिव साइट पे। एक्टिव साइट अब कैसे है? पहले मास्क थे, अभी कैसे हैं? एक्सपोज्ड हैं। पहले कैसे थे? मास्क्ड थे, अभी कैसे हैं? एक्सपोज्ड है। तो फाइनली आपके एक्टिन और मायोसिन का एक बॉन्ड, एक ब्रिज बन गया। बोलो हाँ या ना? इतनी पूरी मेहनत करने के बाद क्या अचीव किया आपने? आपने एक्टिन और मायोसिन का क्या अचीव किया? एक ब्रिज यानी कि बॉन्ड अचीव कर लिया। यस और नो? यस। और ये मायोसिन का हेड ऐसे आगे आएगा तो एक्टिन को भी साथ में खींच के लेके आएगा। So this, this pulls the attached myosin towards the center. This pulls the attached actin filaments, sorry, attached filaments towards the center. इससे क्या होता है, ये और आगे आ जाते हैं, स्लाइडिंग। और बिकॉज ये स्लाइडिंग हो जाती है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, the Z line also gets pulled inwards and that's why causes shortening of the sarcomere, that is contraction of the muscle. अगर सार्कोमियर ही शॉर्टन हो गया तो कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द मसल हो जाएगी। अगर ये डिस्टेंस यहां पे और ये डिस्टेंस यहां पर ऐसे शॉर्टन हो गया तो क्या होने वाला है, मसल की लेंथ छोटी, लेंथ छोटी मतलब कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। बोलो हाँ या ना? एवरीबॉडी यस और no, right? And they've shown it beautifully with a diagram. बहुत nicely they've shown it with a diagram. See, this was your active filament, this was your myosin. Myosin is this. ठीक है, I'll draw the outline for you in another color that you will be able to see. माचिस जैसा दिख रहा है ना, ठीक है। ओके, नाउ यहां पर क्या होता है, एटीपी आया, एटीपी से उसको एनर्जी मिली, तो उसने अपना सर ऐसा उठाया, सर उठाया, एक्टिन को पकड़ा, बाइंड किया। बट ये बाइंड करना आसान था क्या? नहीं, बाइंड करने के लिए वो सारा प्रोसेस करना पड़ा था। क्या? अनमास्किंग। कैसे हुई थी अनमास्किंग? ऑलरेडी सीख लिया आप। सो बाइंड किया, बाइंड करने के बाद ये थोड़ा सा ऐसे स्ट्रेट हुआ, पहले ऐसा था ना हेड, अब ये स्ट्रेट हुआ, तो ये यहां पे बाइंड हुआ था, ये स्ट्रेट हुआ तो ये भी आगे आ गया, ये एक्टिन है, ये मेरा मायोसिन है, यहां पे बाइंड हुआ, फिर ऐसे किया तो ये आगे आ गया, आगे खींच दिया, तो आगे खींच दिया मतलब तुम्हारी मसल के जो फाइबर थे वो एक दूसरे के ऊपर ऐसे स्लाइड हो गए, आगे खींच दिया मतलब ये एक दूसरे के ऊपर स्लाइड होके थोड़े और नजदीक आ गए, इसका मतलब मसल की कॉन्ट्रैक्शन हो गई। क्लैरिटी के साथ समझ में आया?
दोबारा अपन समझते हैं थोड़ा सा एनिमेटेड फॉर्म में, थोड़ा सा फ्लो चार्ट के साथ। हम्म, मैकेनिज्म ऑफ मसल कॉन्ट्रैक्शन क्या थी, थियरी का नाम क्या था? स्लाइडिंग मेम्ब्रेन थियरी। उसको समझने के लिए कुछ बेसिक चीजें, जैसे कि ये सेल की मेम्ब्रेन है, सेल की मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर तो आप लोगों को मालूम ही है, फॉस्फोलिपिड बायलेयर, प्रोटीन्स होती है वगैरह वगैरह, है ना। यहां पर कैल्शियम आयन्स है ढेर सारे, ये हमारा ट्रोपोमायोसिन, एक्टिन, ट्रोपोनिन और ये हमारा मायोसिन, ये हमने ऑलरेडी स्ट्रक्चर्स देख लिए। Sliding filament theory Hugh Huxley and Jean Hanson, ये दोनों ने प्रपोज की थी। ये NCERT में नहीं दिया हुआ है, बट ये लिख के ले लो, ठीक है, Hugh Huxley and Jean Hanson. अब ये क्या है फंडा, जरा देखते हैं स्लाइडिंग फिलामेंट थियरी का। तो ऑलरेडी ये सारी चीजें हमने, मतलब यहाँ पे थोड़ा ज्यादा ही दिया हुआ है, पावर स्ट्रोक, रिकवरी स्ट्रोक थोड़ा ज्यादा है, ठीक है, इतना डिटेल में आपको नहीं जाना है, आप NCERT के हिसाब से देखो कि यार सबसे पहली चीज हमने क्या देखी कि जो इनिशिएशन है, कौन शुरू कर रहा है इनिशिएशन, मेरे कर्सर को फॉलो करना, इनिशिएशन कौन कर रहा है बच्चों, रिपीट करते जाना, कौन कर रहा है, सीएनएस। इंपल्स ट्रैवल कैसे कर रहा है, मोटर न्यूरॉन के थ्रू। कहां पे पहुंच रहा है, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। क्या रिलीज कर रहा है, एसिटाइल कोलिन। उससे क्या जनरेट हो रहा है मसल के सेल में, action potential. Action potential generate हुआ तो उससे क्या रिलीज होंगे, कैल्शियम आयन्स रिलीज होंगे। उस कैल्शियम आयन के रिलीज होने से क्या होगा जरा समझते हैं, मस्त चीज है, ध्यान से देखना। आपको दिखेगा कि कैल्शियम आयन से आने से, यहां पर आप देख सकते हो, कैल्शियम आयन के आने से आपका जो ट्रोपोनिन का एरिया है, आप ये एनिमेटेड वीडियो देख पा रहे होगे, कैल्शियम के आने से ये जो ट्रोपोनिन का एरिया है वो खाली हो जाता है और एक्टिव साइट जो है वो एक्सपोज हुआ। और नीचे ये जो ग्रीन कलर में दिख रहा है आपको हेड है, किसका, मेरोमायोसिन का हेड है, हैवी मेरोमायोसिन जिसको आपने बोला, ये हेड है और इसको बाइंड करने की अपॉर्चुनिटी मिलती है। और ये इस पूरे फिलामेंट को ध्यान से देखना, इस पूरे, सॉरी पार्डन मी, हाँ, इस पूरे फिलामेंट को ये आगे स्लाइड करके लेके आ रहा है। आप ये स्लाइड होते हुए देख सकते हो, देखो ये स्लाइड हुआ, आगे आया, बोलो हाँ या ना, देखो धीरे धीरे स्लाइड हो रहा है ना। कैसे स्लाइड हो रहा है? क्योंकि कैल्शियम ने आके किसके साथ बाइंड किया था, ये तीन गोले जो येलो वाले, कौन से, ट्रोपोनिन के साथ, है ना। तो इसीलिए ये इसको हम लोग स्लाइडिंग फिलामेंट थियरी बोलते हैं। Another same thing in another manner they've shown here, ATP आया, कैल्शियम आके ट्रोपोनिन के साथ बाइंड हुआ, तो इसको तुरंत देखो वो, वो ट्रोपोनिन थोड़ा सा हिल जाता है। It basically we call it a change in orientation of the protein. Troponin थोड़ा सा हिल गया तो इसको चिपकने की जगह मिल गई, समझ रहे हो, इसको चिपकने की जगह मिली तो ये क्या करेगा, स्लाइड करके फिलामेंट को आगे लेके आएगा। सिंपल हो गई बात।
Yes, again same thing they've shown again here in a similar manner. और उसकी वजह से क्या हुआ, अब यहाँ पर भी एनिमेशन आप अगर नोटिस करेंगे, ये देखो उसकी वजह से क्या हो रहा है, ये जो सेंटर में आपकी एम लाइन है और बाजू में आपकी जेड लाइन, दो जेड लाइन नजदीक आती हुई दिख रही है बच्चों, दो जेड लाइन आपको नजदीक आती हुई दिख रही है, बोलो हाँ या ना? यस, दो जेड लाइन आपको नजदीक आती हुई दिखेगी इसमें इस तरह से। So that is your sarcomere का लेंथ का शॉर्टनिंग और बेसिकली मसल का कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। I don't want to go into the theoretical things because वो बहुत ज्यादा डिटेल में दिया हुआ, रिकवरी स्ट्रोक एंड ऑल, ठीक है। But overall I think quickly revise. सबसे पहले इंपल्स जनरेट हुआ सीएनएस में, वो ट्रैवल किया मोटर न्यूरॉन के थ्रू, वो इंपल्स कहाँ पहुँचा, वो इंपल्स पहुँचा न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पे, और वहाँ जाके उसने क्या किया, न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज किया, कौन सा वाला, एसिटाइलकोलिन। उसने एक्शन पोटेंशियल जनरेट किया, किसमें, सार्कोलेमा में। फिर तुरंत कैल्शियम आयन्स रिलीज होने लग गए, कहाँ से, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम से। ये कैल्शियम आयन्स जाके बाइंड किए किसके साथ, ट्रोपोनिन के साथ। तो तुरंत अनमास्किंग हो गई किसकी, मायोसिन के बाइंडिंग साइट की, और जो मायोसिन था उसके ऊपर हैवी वाले चेन ने एटीपी यूटिलाइज करके क्या बनाया, क्रॉस ब्रिज बना दिया। क्या बना दिया, क्रॉस ब्रिज बना दिया। क्रॉस ब्रिज बनने के बाद क्या हुआ, sliding of thin filaments over thick filaments हुआ, जिसकी वजह से जेड लाइंस नजदीक आ गई, जिसकी वजह से मसल का कॉन्ट्रैक्शन हो गया। क्लियर एकदम अच्छे से? तो ये चीज आप लिख के रख लो। <clears throat> सो इन ये पूरा जो फ्लो चार्ट है, इससे हमारा पूरा जो कॉन्सेप्ट वो एकदम से क्लियर हो जाता है। हमने पहले बहुत डिटेल में बात की, फिर एक फ्लो चार्ट में शॉर्ट में बात कर ली, ठीक है। तो इन सब में क्या होता है कि भाई during muscle contraction, shortening of muscle, I bands reduce हो जाते हैं, ए बैंड्स रिटेन करते हैं अपनी लेंथ को। आई बैंड्स की लेंथ क्या हो जाती है, रिड्यूस हो जाती है, और ए बैंड की लेंथ एज इट इज रहती है। क्या ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, देखो आई बैंड की लेंथ रिड्यूस हो जाती है और ए बैंड की लेंथ रिटेन होती है। देखो ये बोल रहा है, it is clear from the above steps that I bands get reduced and A bands retain their length. Where have they shown this? They shown it nicely here. Yes, they've shown it ni-, very nicely here. See, so if this is your I band, And the Z lines are going to move closer together. ये दोनों Z लाइन अपनी तर, एक दूसरे की तरफ आने वाली है, ठीक है। तो ओवरऑल जो लेंथ में चेंज आएगा वो किसके आएगा, नोटिस कर लेंगे बच्चों। देखो ये आई बैंड यहां इतना था और यहां पे सिर्फ इतना ही बचा, क्या ये लेंथ कम हो गया? यस। और ए बैंड यहां पर इतना बड़ा था और यहां पर भी इतना ही बड़ा है, मतलब ए बैंड की लेंथ में कोई चेंज नहीं आया। क्या ये बात समझ में आई सबको? बोलो हाँ या ना। अगेन मैंने इसको अलग कलर से क्यों मार्क किया, बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यू पॉइंट है ये, डायरेक्ट एमसीक्यू पॉइंट है NEET के लिए। क्या आई बैंड की लेंथ रिड्यूस हो जाती है, ए बैंड की लेंथ रिड्यूस नहीं होती। ये एक बात, इंपॉर्टेंट बात। दूसरा एक कैरेक्टरिस्टिक है भाई, जो एटीपी यूज हुआ था, क्या यूज हुआ था? एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट यूज हुआ था, तो वो एनर्जी देने के बाद किसमें कन्वर्ट हो गया? वो एडीपी में कन्वर्ट हो गया, क्योंकि उसने एक फॉस्फेट दे दिया था तुमको। ट्राई से वो डाई में कन्वर्ट हुआ, ट्राई से वो किसमें कन्वर्ट हुआ बच्चों? डाई में कन्वर्ट हुआ, क्योंकि उसने तुमको एक फॉस्फेट दे दिया एनर्जी के लिए, है कि नहीं? तो जब ये डाई जो है यानी कि एडीपी जो है वो बचा हुआ है, वो रिलीज हो जाता है, और P1 जो अलग से एक फॉस्फेट तुम्हारे पास बचा था, इसको आप लोग आईपी भी लिख सकते हो, इसको आपके NCERT में P1 बोला है उन्होंने, P1 बोला है, ठीक है। तो the myosin after releasing the ADP and P1, उसका काम हो गया, उसको एटीपी मिल गया, उसने चिपका स्लाइड किया, उसका काम खत्म हो गया। तो जो मायोसिन है वो रिलीज कर देगा, इस एडीपी को छोड़ देगा, इस फॉस्फेट को छोड़ देगा, और क्या करेगा, it goes back to being in the relax state. मतलब फिर से एक बात ध्यान देना, जो एक्शन पोटेंशियल थी अब वो वापस क्या बन जाएगी, जो एक्शन पोटेंशियल थी वो अब क्या बन जाएगी, दोबारा से क्या बन जाएगी, रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल बन जाएगी। क्या ये बात भेजे में जा रही है? जब एसिटाइल कोलिन आया था तो एक्शन पोटेंशियल जनरेट हुई थी, जब मसल ने कॉन्ट्रैक्शन कर लिया, अब मेरे को, अब मेरा हाथ मुझे कॉन्ट्रैक्ट करना है, बाइसेप को ऐसे करना है, तो क्या मैं ऐसे ही रखूं परमानेंटली? नहीं ना, उसको रिलैक्स कर देंगे अपन, मसल को बाद में छोड़ देंगे, यस और नो? तो इसीलिए जब रिलैक्स करोगे it goes back to relax state, मतलब कि अब वो रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल में आ चुका है। लेकिन क्या ऐसा जरूरी है कि एक मसल एक ही बार कॉन्ट्रैक्ट होगी? अब अगर मेरे को ये बाइसेप का ये मान, वो डंबल उठाने हैं मुझे, तो ये तो मुझे मूवमेंट बार बार करनी है, है कि नहीं? कंटिन्यूअसली जब तक मेरा मसल टायर्ड नहीं हो जाता तब तक मैं कर सकता हूं, है कि नहीं बच्चों? तो यानी कि ये साइकिल बार बार कंटिन्यू होगी बैक टू बैक। क्या ये बात आप समझ पा रहे हैं? और ये साइकिल कंटिन्यू होने की मतलब a new ATP is formed, or rather a new ATP binds and the cross bridge is broken. ATP फिर से ही हाइड्रोलाइज होता है, फिर एडीपी बनता है। तो ये क्रॉस ब्रिज का बनना और ब्रेक होना ये कंटिन्यूअसली चलता रहता है।
क्रॉस, क्रॉस ब्रिज का the cycle of cross bridge formation and breakage is again repeating, repeated, causing further sliding. This process keeps on continuing. कब तक? जब तक या तो मसल फटीग ना हो जाए या मसल की एक्टिविटी वॉलेंटरीली आप बंद ना कर दो। So this process keeps on continuing till the calcium ions are pumped back into the sarcoplasmic reticulum, जिसमें याद होगा आप लोग को sarcoplasmic reticulum was another form, uh, another name for ER, endoplasmic reticulum, जिसमें सिस्टर्ने थे। अगेन ये मैंने आप लोगों को ऑर्गेनाइजेशन ऑफ सेल चैप्टर में डिटेल में पढ़ाया था, सिस्टर्ने है उसमें। तो एक बार काम कंप्लीट हो गया, कैल्शियम आयन्स वापस चले गए कहां पे? सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में। जो एक्टिन के फिलामेंट के ऊपर ट्रोपोनिन की मास्किंग खत्म हो गई थी वो वापस से मास्क होके रेस्टिंग स्टेट में आ गए। जेड लाइन अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे वापस आ गई, यानी ओवरऑल क्या हुआ, मसल का रिलैक्सेशन हो गया। क्या ये बात समझ में आई? सारे प्रोसेसेस को उल्टा कर दो, कैल्शियम आयन जो तुमने लिए थे उनको वापस भेज दो, जेड लाइंस को वापस अपनी जगह पे भेज दो, है ना। आ, आपके क्या बोलते हैं, एक्टिन फिलामेंट्स के ऊपर जो मास्किंग खुल गई थी, है ना, उसको वापस मास्क कर दो। सारा काम उल्टा करके मसल को रिलैक्स कर दिया। अब सवाल ये है, सवाल ये है कि इस मसल की रिलैक्सेशन में टाइम कितना लगता है, इस मसल की रिलैक्सेशन में टाइम कितना लगता है? तो भाई रिएक्शन टाइम या रिलैक्सेशन टाइम जो है वो इट कैन वेरी, वो it is different for different muscles. अगर आप एक मसल को कंटिन्यूअसली रिपीटेडली एक्टिवेट कर रहे हो, क्या कर रहे हो, रिपीटेडली एक्टिवेट कर रहे हो, तो क्या होगा, मसल में फैटीग हो जाएगा। मसल में क्या हो जाएगा, क्या इंट्रोड्यूस हो जाएगा, फैटीग इंट्रोड्यूस हो जाएगा, यानी मसल थक जाएगी। तो मसल जल्दी रिस्पॉन्ड करेगी कि स्लो रिस्पॉन्स देगी? क्या लगता है आपको, थका हुआ मसल कैसा रिस्पॉन्स देगा, स्लो या फास्ट? अगर आप ये साइकिल, जो ये पूरी साइकिल है ना कि बाइंडिंग फिर अनबाइंडिंग, बाइंडिंग अनबाइंडिंग, यानी कॉन्ट्रैक्शन की साइकिल को आप कंटिन्यूअसली रिपीट करो। सपोज यही वही मैं जो बताया ना कि आपको जिम में जब आप जाते हो या कभी आप जाओ तो आपको जो ट्रेनर है वो क्या बोलेगा, ऐसे ऐसे नहीं मारने, ऐसे मारने डंबल, तो क्या होगा, करते रहो ऐसे एक मिनट तक करो, आपका हाथ थक जाएगा, आपसे नहीं होगा। तो वो आपको क्या बोलता है, स्लो कॉन्ट्रैक्शन और स्लो रिलैक्सेशन बोलता है ना, राइट। सांस लो, ब्रीदिंग करो और स्लोली करो। क्यों? क्योंकि आप जितना टाइम दोगे मसल को रिकवर करने के लिए उतना वो आराम से लंबे समय तक काम कर पाएगी। अगर आप उसको रिपीटेड एक्टिवेशन करोगे और वो भी बहुत ही फास्ट एक्टिवेशन करोगे तो उससे क्या होगा, फटीग हो जाएगा। और फटीग का जो केमिकल मैकेनिज्म है वो क्या था, it is accumulation of lactic acid. ये भी मैं पिछले लेक्चर में ऑलरेडी बोल चुका हूं, याद होगा तो पहले भी बहुत बार मैंने बोला हुआ ये कि मसल्स में जब लैक्टिक एसिड जमा हो जाता है तो क्या होता है बच्चों, फटीग हो जाता है। अब ये लैक्टिक एसिड कहां से आया, कैसे बना, उसका पूरा केमिस्ट्री जो है वो हम लोग आगे के चैप्टर्स में पढ़ने वाले हैं, रेस्पिरेशन चैप्टर में पढ़ेंगे, डोंट वरी, ठीक है। नहीं तो कुछ बच्चे ये सोचेंगे कि सर कहां से आ गया लैक्टिक एसिड, अपने आप आया। नहीं भाई, ग्लूकोज के ब्रेकडाउन से आया है, पढ़ेंगे उसके बारे में। But lactic acid is for fatigue, ठीक है। तो आप कभी-कभी ये भी सोचते होंगे कि भाई यूसेन बोल्ट है, या आजकल अपना इंडिया में बहुत चल रहा है वो लंबे बाल वाला, जैवलिन वाला, कौन नाम है उसका, अ, नीरज चोपड़ा। हाँ, नीरज चोपड़ा बहुत भयंकर एथलीट है, जोरदार एथलीट है वो। वो क्यों नहीं थकता, मैं क्यों थक जाता हूं? क्योंकि भाई उसने अपनी मसल्स को ट्रेन किया है, उसकी मसल्स में लैक्टिक एसिड जल्दी नहीं बनता क्योंकि उसने अपनी मसल्स को ट्रेन किया उस तरह। हम नहीं कर पाए, हम नॉर्मल लोग उतना नहीं कर पाते, इसलिए हमारे मसल में लैक्टिक एसिड जल्दी हो जाता है। तो इसलिए जब हम थोड़ा थोड़ा दौड़ लेते हैं तो हमारे पैर में, अ, काफ में मसल्स में दुखने लगता है, या हम एक्सरसाइज करते हैं तो हमारे हाथ के मसल्स में दुखने लगता है, हम प-, ज्यादा पढ़ाई करते हो तो आपके सर में दर्द होता है। ऐसा उसका मसल से लेना देना नहीं है। हाँ? तो यहां पर हमारे पास इस तरह से लैक्टिक एसिड का अक्यूमुलेशन। अच्छा, और मसल में एक स्पेशल पिगमेंट होता है ऑक्सीजन स्टोरिंग के लिए। ऑब्वियसली वो रेड कलर का होगा, ऑब्वियसली यार ऑक्सीजन स्टोरिंग है, जैसे हीमोग्लोबिन होता है ना, वैसे ही मसल में एक स्पेशल पिगमेंट होता है ऑक्सीजन स्टोरिंग के लिए। उस स्पेशल पिगमेंट का नाम क्या है? मायोग्लोबिन। क्या नाम है बच्चों? मायोग्लोबिन। ये भी मैं आप लोग को बता चुका हूं कि मायो वर्ड का मतलब है मसल। ये मायो मतलब M Y O myo, myo means muscle. Sarco also means muscle and myo also means muscle. क्या ये बात क्लियर है? तो जो मसल में डार्क रेड कलर है, जो मसल में डार्क रेड कलर है तो ऑब्वियसली उसके अंदर मायोग्लोबिन ज्यादा है, और जिसमें थोड़ा व्हाइटिश कलर है उसके अंदर मायोग्लोबिन थोड़ा कम है। जो लोग नॉनवेज फूड खाते हैं उन्होंने जरूर देखा होगा, अपन वो चिकन ब्रेस्ट बोलते हैं ना, चिकन विंग्स देखा होगा आप लोगों ने, या मटन देखा होगा, है ना। Basically what is that? That is muscle, right? That is muscle. And if you see dark red colour in that, what does it indicate? कि उसके अंदर मायोग्लोबिन का कंटेंट थोड़ा ज्यादा है, है ना। और जो व्हाइटिश रहेगा थोड़ा वो कैसा रहेगा कि उसके अंदर मायोग्लोबिन का कंटेंट थोड़ा कम रहेगा। तो मायोग्लोबिन कंटेंट अगर हाई है तो रेडिश अपीयरेंस रहेगा। ऐसे मसल को हम रेड मसल या रेड फाइबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं ऐसे मसल को? रेड मसल या फिर रेड फाइबर।
ठीक है, तो यहाँ तक कंप्लीट कर लेते हैं। इसके आगे हम लोग, आई थिंक हाँ मसल, मसल का लास्ट लाइन, लास्ट तीन चार लाइन है, ये खत्म कर लेते हैं। Skeletal system will do in the next lecture, ठीक है ना। तो यहाँ पे रेड फाइबर्स जो हैं उसके अंदर मेन बात क्या है कि माइटोकॉन्ड्रिया ज्यादा होते हैं और लार्ज अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन वो यूटिलाइज कर सकता है, राइट। सो देयरफॉर इसको हम लोग एरोबिक मसल्स भी कहते हैं, एरोबिक मसल्स। और जो व्हाइट वाले रहेंगे जिसमें मायोग्लोबिन बहुत ही कम है, लेस क्वांटिटी ऑफ मायोग्लोबिन रहेगा, तो पेल या फिर व्हाइटिश रहेंगे, उनको हम बोलेंगे व्हाइट फाइबर्स। जो रेड वाले मसल थे उसमें भाई ऑब्वियसली अगर ज्यादा मायोग्लोबिन है, रेड है, ज्यादा माइटोकॉन्ड्रिया है, तो ज्यादा ऑक्सीजन आएगा। तो उसका उल्टा करके देखो, जिसमें लेस मायोग्लोबिन है वो व्हाइट है, रेडनेस कम है, तो ऑक्सीजन भी कम है, माइटोकॉन्ड्रिया भी कम है, तो इसीलिए ये एनारोबिक रेस्पिरेशन के लिए ज्यादा काम आते हैं। किसके लिए ज्यादा काम आते हैं? एनारोबिक। एनारोबिक मतलब वो रेस्पिरेशन जो लैक ऑफ ऑक्सीजन में हो सकता है। हम कौन सा वाला प्रेफर करते हैं, हमारी बॉडी कौन सा प्रेफर करेगी? ऑब्वियसली एरोबिक वाला, राइट। आप जब जिम भी जाते हो, जिम मैं बार बार ये कह रहा हूं बिकॉज मसल्स की एक्टिविटी जिम में बहुत होती है, इसलिए अगर आप जिम जाते हो आपने सुना होगा कुछ हमेशा बोलते हैं एरोबिक्स करने जा रहे हैं, एरोबिक्स, वो एरोबिक एक्सरसाइजेज है जो आपकी मसल्स के अंदर एरोबिक एक्टिविटी बढ़ाते हैं, राइट। और वेट लिफ्टिंग वगैरह जब आप डेड लिफ्ट्स एंड ऑल करते हो वो एनारोबिक एक्सरसाइजेज है, वो आपके मसल के अंदर एनारोबिक एक्टिविटी को बढ़ाते हैं। समझ रहे हो बात को? तो रेड और व्हाइट मसल का ये रोल है mainly, red fibre and white fibre. Clear? तो यहाँ पे आपका खत्म होता है entire musculo muscular system. Skeletal system will do in the next part.